दोस्तों नमस्कार, ये है margdarshan फ़ॉर सिविल सर्विसेज, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में हम सॉल्व करेंगे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित गवर्नमेंट इंटर कॉलेज प्रवक्ता परीक्षा के सामान्य अध्ययन का Practice Set संख्या चौदह, जिसमें हम कुल 40 प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों ये वीडियो GIC प्रवक्ता के सामान्य अध्ययन खंड के साथ साथ उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित अन्य परीक्षाओं के सामान्य अध्ययन खंड के लिए बहुत ही उपयोगी तथा महत्वपूर्ण है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों आज की वीडियो का जो पहला प्रश्न है प्राचीन भारत के इतिहास से संबंधित है। आइए देखते हैं। देखिए इसमें सूची एक का सूची दो से मिलान कराना है। ऋग्वेद, ऋग्वेद का संबंध दोस्तों स्रोत एवं प्रार्थनाओं से है। यजुर्वेद स्रोत और कर्मकांड। सामवेद आप जानते हैं संगीतमय स्रोत है और अथर्ववेद में तंत्र मंत्र और वशीकरण से संबंधित साक्ष्य मिलते हैं। तो देखिए ऋग्वेद में स्रोत और प्रार्थनाएं हैं, इसमें कुल दस हज़ार पाँच सौ बावन ऋचाएं हैं, याद रखिएगा। और यजुर्वेद में स्रोत और कर्मकांड हैं। सामवेद के पद आप जानते हैं कि भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है, इसके गेय रूप में संगीतमय स्रोत हैं, इनको उद्गाता पुरोहित गाता था। और अथर्ववेद में बीस अध्यायों में पाँच हज़ार नौ सौ सत्तासी मंत्र में तंत्र मंत्र और वशीकरण के संबंध में जानकारी दी गई है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन एक अशोक का अभिलेख इस परंपरा की पुष्टि करता है कि गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था। ऑप्शन है आपके बसाढ़ स्तंभ लेख, निगाली सागर स्तंभ लेख, रामपुरवा स्तंभ लेख या रुम्मिनदेई स्तंभ लेख। तो सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन डी रुम्मिनदेई स्तंभ लेख। अशोक का जो रुम्मिनदेई स्तंभ लेख है उसके अनुसार अशोक राज्याभिषेक के बीसवें वर्ष में लुम्बिनी आया था और उसने उस स्थान की पूजा की जहां शाक्य मुनि बुद्ध का जन्म हुआ था। तीसरा प्रश्न है दोस्तों, महावीर स्वामी को किस नदी के तट पर ज्ञानोदय या ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? ऑप्शन देखिए स्वर्णसिक्ता, पलाशिनी, गंगा या ऋजुपालिका। तो सही उत्तर है दोस्तों ऋजुपालिका नदी। जैन धर्म के जो महावीर स्वामी हैं उनको बारह वर्ष की कठोर तपस्या के बाद जृंभिक ग्राम के समीप ऋजुपालिका नदी के तट पर साल वृक्ष के नीचे कैवल्य यानी पूर्ण ज्ञान प्राप्त हुआ था और उसके बाद वे केवलिन या जिन कहलाए थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, सारनाथ की भूमि स्पर्श मुद्रा वाली बुद्ध की प्रतिमा कालांकित है। ऑप्शन है कुषाण काल से, गुप्त काल से, वर्धन काल से या राजपूत काल से। तो सही उत्तर है सारनाथ की भूमि स्पर्श मुद्रा वाली बुद्ध प्रतिमा दोस्तों ये गुप्त काल से कालांकित है और भूमि स्पर्श मुद्रा की सारनाथ की बुद्ध मूर्ति गुप्त काल से संबंधित है। इसकी आध्यात्मिक अभिव्यक्ति गंभीर मुस्कान और शांत ध्यानमग्न मुद्रा भारतीय कला की सर्वोच्च सफलता का प्रदर्शन करती है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, राज व्यवस्था से संबंधित है, संसद के लिए राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन तैयार करता है? तो सही उत्तर है दोस्तों, संसद के लिए राष्ट्रपति का अभिभाषण जो कैबिनेट होती है, सेंट्रल कैबिनेट यानी केंद्रीय मंत्रिमंडल तैयार करता है। और संसद के लिए राष्ट्रपति का अभिभाषण केंद्रीय मंत्रिमंडल इसलिए तैयार करता है क्योंकि वास्तविक कार्यपालिका शक्ति केंद्रीय मंत्रिमंडल में निहित होती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, लोकसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी निर्धारित की गई है? तो सही उत्तर 550। लोकसभा में सदस्यों की संख्या 550 निर्धारित की गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि लोकसभा संसद का निचला सदन है, इसके सदस्यों की अधिकतम निर्धारित संख्या पाँच सौ बावन थी। देखिए पाँच सौ बावन सदस्य संख्या इसकी निर्धारित की गई थी और ये वर्तमान में 550 रह गई है। वर्तमान में लोकसभा की सदस्य संख्या पाँच सौ तिरालीस रह, पाँच सौ तिरालीस है इस समय। पाँच सौ बावन से 550 जो हुआ है ये क्यों हुआ है, आपको हमें कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर देना है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में आरंभ में कुल कितने अनुच्छेद थे? 420, 380, 395 या 270? तो सही उत्तर है भारतीय संविधान में या मूल संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे। भारतीय संविधान गणना की दृष्टि से अनुच्छेदों की संख्या लगभग चार सौ बावन तक पहुंच गई है, लेकिन क्रमांक की दृष्टि से संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद हैं और मूल संविधान में भी यही तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का विचार लिया गया है कहाँ से? तो सही उत्तर है दोस्तों, मौलिक कर्तव्य या फंडामेंटल ड्यूटीज ये रूस यानी पूर्व सोवियत संघ के संविधान से लिए गए हैं। और आप जानते हैं मूल कर्तव्य संविधान के इक्यावन क में, इक्यावन क अनुच्छेद में वर्णित है और इन्हें बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा शामिल किया गया था सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी की सिफारिशों के आधार पर। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित राज्यों के समूहों में से कौन सा समूह पाकिस्तान से सीमा बनाता है? तो पाकिस्तान से सीमा बनाने वाले जो भारतीय राज्य हैं दोस्तों वो हैं देखिए पंजाब, जम्मू कश्मीर, राजस्थान और गुजरात। दोस्तों पाकिस्तान की सीमा बनाने वाले देखिए राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में जम्मू कश्मीर, लद्दाख, पंजाब, राजस्थान और गुजरात हैं। जम्मू कश्मीर पहले राज्य था लेकिन अब दो केंद्र शासित प्रदेशों जम्मू कश्मीर और लद्दाख में विभाजित कर दिया गया है। इसके अलावा पंजाब, राजस्थान और गुजरात ये जो हैं दोस्तों पाकिस्तान से सीमा बनाने वाले भारतीय राज्य हैं।
अगला प्रश्न है, भारत की निम्नलिखित नदियों में से कौन हिमालय की सभी श्रेणियों को काटती है? तो सही उत्तर क्या है? सही उत्तर है सतलज नदी। दोस्तों, सतलज नदी हिमालय की सभी श्रेणियों को काटती है और आप जानते हैं सतलज नदी तिब्बत के राकस ताल से निकलती है और उत्तर पश्चिम दिशा में बहते हुए शिपकीला दर्रे के पास हिमाचल प्रदेश राज्य में प्रवेश करती है और हिमाचल प्रदेश की श्रेणियों को काटकर गहरे गार्ज का निर्माण करती है। आगे चलकर यह ब्यास नदी में मिल जाती है और इसकी कुल लंबाई 1500 किलोमीटर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, लेह अवस्थित है कहाँ पर? तो झेलम नदी के दाएं तट पर, झेलम नदी के बाएं तट पर, सिंधु नदी के दाएं तट पर या सिंधु नदी के बाएं तट पर? तो सही उत्तर है दोस्तों, लेह जो है ये सिंधु नदी के दाएं तट पर उपस्थित है। देखिए, जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित जो लेह शहर है वो सिंधु नदी के दाएं तट पर स्थित था और अब जो है लेह एक केंद्र शासित प्रदेश है। लेह अब लद्दाख में आ गया है। 31 अक्टूबर 2019 से लेह केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख के अंतर्गत आया है। अगला प्रश्न है, मालपुझा बांध किस नदी पर स्थित है? आपको बताना है। तो भरतपुझा, कोरापुझा, मलमपुझा या पंबा? तो दोस्तों मलमपुझा बांध सही उत्तर है कि ये मलमपुझा नदी पर स्थित है। मलमपुझा बांध मलमपुझा नदी पर स्थित है और ये केरल राज्य के पलक्कड़ जिले में स्थित है। मलमपुझा मुख्य रूप से सिंचाई परियोजना है और इससे केरल का पलक्कड़ और त्रिशूर जिला लाभान्वित होता है। तो सही उत्तर है मलमपुझा बांध मलमपुझा नदी पर केरल में स्थित है। आइए देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है। जूट, जूट का सर्वाधिक उत्पादक राज्य पश्चिम बंगाल सही सुमेलित है। चाय का सर्वाधिक उत्पादक राज्य असम, ये भी सही सुमेलित है। गन्ने का सर्वाधिक उत्पादक राज्य उत्तर प्रदेश। रबर का हिमाचल प्रदेश दोस्तों ये सही सुमेलित नहीं है, क्योंकि रबर उत्पादन के लिए गर्म और नम जलवायु की आवश्यकता होती है और भारत में प्राकृतिक रबर का उत्पादन मुख्य रूप से त्रिपुरा, कर्नाटक, तमिलनाडु, असम में होता है और भारत का सबसे बड़ा रबर उत्पादक राज्य केरल है, न कि हिमाचल प्रदेश। तो आपका ऑप्शन डी सही सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत में सुनामी वार्निंग सेंटर कहाँ स्थित है? ऑप्शन है आपके चेन्नई, विशाखापट्टनम, हैदराबाद या पोर्ट ब्लेयर। तो सही उत्तर है भारत में सुनामी वार्निंग सेंटर ये हैदराबाद में है और इसका शुरुआत वर्ष 2007 से किया गया था। तो हैदराबाद में सुनामी वार्निंग सेंटर 2007 से प्रारंभ किया गया था। अगला प्रश्न है, किस देश में बाजार आधारित लौह और इस्पात के कारखाने पाए जाते हैं? ऑप्शन है चीन, भारत, जापान और यूनाइटेड किंगडम। तो सही उत्तर है दोस्तों जापान में। जापान में जो है ये लोहे और कोयले के बृहत्तम भंडार की कमी पाई जाती है, इसलिए दुनिया के कई देशों से उच्च कोटि का लौह खनिज और कोक कोयला आयात करता है और आधुनिक तकनीक के साथ यातायात खर्च कम करने के लिए बृहदाकार जहाज़ों का उपयोग में लाता है।
और वहाँ अधिकांश कारखाने बंदरगाहों या अन्य समुद्र तटीय नगरों में स्थित हैं, जहाँ पर इस्पात का अधिकांश बाजार पाया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा कार्यक्रम ग्रामीण अवस्थापना विकास कोष यानी आर I D F के अंतर्गत नहीं आता है? ऑप्शन है ग्रामीण जलापूर्ति, ग्रामीण सड़कें, ग्रामीण विद्युतीकरण और ग्रामीण उद्योग। तो सही उत्तर है दोस्तों ग्रामीण उद्योग। ग्रामीण उद्योग जो है ये ग्रामीण अवस्थापना विकास कोष के अंतर्गत नहीं आता है। ग्रामीण अवस्थापना विकास कोष दोस्तों, इसका गठन उन्नीस सौ पंचानवे छियानवे में हुआ था और इसका उद्देश्य राज्य सरकारों और राज्य के स्वामित्व वाले निगमों के लिए फंड की व्यवस्था करना है और इसमें ग्रामीण उद्योग नहीं आता है। अगला प्रश्न है, सर्व शिक्षा अभियान निम्नलिखित में से किस आयु वर्ग के लिए है, आपको बताना है। तो सही उत्तर है सर्व शिक्षा अभियान 6 से 14 वर्ष के आयु वर्ग के सभी बच्चों को शामिल करता है। सर्व शिक्षा अभियान 2001 में प्रारंभ किया गया था। दोस्तों सर्व शिक्षा अभियान का प्रारंभ 2001 में हुआ था और इसके तहत 6 वर्ष से 14 वर्ष के आयु वर्ग के सभी बच्चों को शामिल किया गया है और इसमें प्राथमिक शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए ये राज्यों की सहभागिता से चलाया जा रहा है। अगला प्रश्न देखते हैं, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी एनजीटी भारत सरकार द्वारा कब स्थापित किया गया था? आपको बताना है कि एनजीटी कब शुरू किया गया था। तो सही उत्तर है दोस्तों एनजीटी का प्रारंभ जो है वो वर्ष 2010 में किया गया था। और आप जानते हैं कि राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण की स्थापना भारत सरकार द्वारा 18 अक्टूबर 2010 को नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक्ट 2010 के अंतर्गत की गई थी। और इसके अलावा इसके अंतर्गत पर्यावरण संरक्षण, वन और अन्य प्राकृतिक संसाधनों से संबंधित मामलों का निपटारा किया जाता है। अगला प्रश्न कथन कारण से संबंधित है। देखिए नीचे दो वाक्यांश दिए गए हैं। प्राकृतिक वनस्पति जलवायु का सही सूचकांक है, ये कथन है आपका। इसके अलावा जलप्रिय पौधे आर्द्र जलवायु में पाए जाते हैं, ये कारण है। तो ये सही है दोस्तों, कोई प्राकृतिक वनस्पति जलवायु का सही सूचकांक है क्योंकि जलप्रिय पौधे आर्द्र जलवायु में पाए जाते हैं। ए और आर दोनों सही है और आर ए का सही स्पष्टीकरण भी है। अगला प्रश्न देखिए, पृथ्वी का सर्वाधिक बृहत पारिस्थितिकी तंत्र निम्नलिखित में से कौन सा है? ऑप्शन देखिए, जलमंडल, जीवोम, स्थलमंडल या जैवमंडल। तो यहाँ पे जो जलमंडल दे रहा है, आप कंफ्यूज मत होइएगा, जलमंडल बहुत बड़े भाग पर फैला हुआ है, लेकिन दोस्तों इसमें सही ऑप्शन जैवमंडल होगा। जैवमंडल इसलिए कि जैवमंडल जो है मिट्टी, शैल, जल और वायु सब शामिल हैं। इसमें एक ऐसी परत है जो पृथ्वी के चतुर्दिक आवरण मंडल के रूप में व्याप्त है और ये सबसे बड़ा पारिस्थितिकी तंत्र है जिसमें जीवित जीव शामिल हैं और ये मंडल जीवों का भरण पोषण करता है। तो कुल मिलाकर देखिए कि पृथ्वी का सर्वाधिक बृहत पारिस्थितिकी तंत्र इसमें से देखा जाए ऑप्शंस के अनुसार तो ये जैवमंडल होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए कि प्रत्यावर्ती विद्युत धारा को दिष्ट धारा में परिवर्तित किया जाता है किसके द्वारा? प्रत्यावर्ती विद्युत धारा यानी अल्टरनेटिव करंट, इसको डायरेक्ट करंट यानी दिष्ट धारा में कैसे बदला जाता है? ऑप्शन देखिए, डायनेमो द्वारा, मोटर द्वारा, ट्रांसफार्मर द्वारा या रेक्टिफायर द्वारा। ट्रांसफार्मर नहीं होगा दोस्तों, ट्रांसफार्मर मत लगाइएगा आप। सही उत्तर है रेक्टिफायर द्वारा। दोस्तों रेक्टिफायर एक ऐसी युक्ति है जो प्रत्यावर्ती धारा या अल्टरनेटिंग करंट को दिष्ट धारा या डायरेक्ट करंट में परिवर्तित करती है। तो सही उत्तर है रेक्टिफायर द्वारा एसी करंट को डीसी करंट में बदला जाता है। अगला प्रश्न है, ध्वनि की प्रबलता निम्नलिखित में से मापी जाती है, आवृत्ति, आयाम, वेग या तरंग दैर्घ्य। तो सही उत्तर है दोस्तों ध्वनि की प्रबलता अथवा मृदुता मूलतः इसके आयाम से नापी जाती है। वास्तव में प्रबलता ध्वनि के लिए कानों की संवेदनशीलता की माप होती है और ये आयाम से या ध्वनि के आयाम से इसका मापन किया जाता है। अगला प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण और आसान भी है दोस्तों, कितना तापमान होने पर जो है सेल्सियस और फारेनहाइट तापमापियों के पाठ्यांक एक बराबर होते हैं? तो आप जानते हैं, बहुत ही आसान है, आपको रटा है माइनस चालीस डिग्री जो तापमान है उस पे सेल्सियस और फारेनहाइट तापमान बराबर होते हैं। एक फार्मूला है सी बटे पाँच बराबर एफ माइनस बत्तीस बटे नौ। जब आप इसको एफ बराबर माइनस चालीस रख देते हैं, देखिए सी बटे पाँच बराबर एफ माइनस बत्तीस बटे नौ, तो यहाँ पर जब इसके मान पे सी एफ का मान माइनस चालीस रखते हैं तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस चालीस माइनस बत्तीस बटे नौ और सी बटे पाँच, तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस चालीस माइनस बत्तीस, ये हो जाएगा आपका बहत्तर गुणे पाँच, तो माइनस बहत्तर गुणे पाँच बटे नौ, फिर इसका उत्तर माइनस चालीस आपका निकल आएगा। अगला प्रश्न है कि दृश्य वर्णक्रम में सबसे कम तरंग दैर्घ्य वाला रंग कौन सा है? लाल, पीला, नीला या बैंगनी? तो सही उत्तर क्या है? सही उत्तर है दोस्तों बैंगनी रंग जो है ये दृश्य वर्णक्रम में सबसे कम तरंग दैर्घ्य वाला है, क्योंकि लाल रंग का तरंग दैर्घ्य सबसे अधिक होता है। तरंग दैर्घ्य मतलब तरंग की लंबाई, और बैंगनी रंग का तरंग दैर्घ्य सबसे कम होता है। अगला प्रश्न है, किसी व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए एक समतल दर्पण की न्यूनतम ऊंचाई कितनी होनी चाहिए? तो जानते हैं दोस्तों, किसी व्यक्ति की या एच ऊंचाई के किसी व्यक्ति की समतल दर्पण में अपना पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए उसका जो दर्पण होना चाहिए एच बाई टू लंबाई का होना चाहिए। तो व्यक्ति के लंबाई का या व्यक्ति के ऊंचाई का आधा दर्पण चाहिए व्यक्ति को पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए। अगला प्रश्न देखिए, दो संख्याएँ इस प्रकार हैं कि उनके योग, अंतर और गुणनफल पाँच, एक और अट्ठारह के अनुपात में हैं, उनके वर्गों का अंतर कितना है? तो हमारे एक दोस्त ने कहा है दोस्तों कि इसको सॉल्व किया जाए। तो आप देखिए कह रहा है, सबसे पहले कह रहा है योग, अंतर और गुणनफल। तो दो संख्याएं ए और बी हैं, तो एक कोष्ठ में ए प्लस बी कर लीजिए, उसके बाद अनुपात का चिन्ह लगा दीजिए, फिर कह रहा है ए माइनस बी, उसके बाद A into B, A into B. ये इन तीनों का अनुपात कह रहे हैं कि पाँच, एक और अट्ठारह का है। उसके बाद जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो a plus B बराबर पाँच एक्स और a minus B बराबर एक्स, तो a बराबर जब आप इसको सॉल्व करेंगे थ्री एक्स हो जाएगा और b बराबर टू एक्स हो जाएगा। तो अट्ठारह एक्स बराबर तीन एक्स गुणे दो एक्स, तो x का मान आपका हो जाएगा, जब सॉल्व का सॉल्व करेंगे तो तीन हो जाएगा। अब संख्याएं क्या हो जाएंगी कि संख्याएं हो जाएंगी तीन गुणे तीन, दो गुणे तीन और नौ और छः, छः। तो इनके वर्गों का अंतर तीन, देखिए तीन का वर्ग हो जाएगा नौ, उसके बाद दो गुणे तीन, छः का वर्ग हो जाएगा एक छत्तीस, तो इक्यासी में से छत्तीस जब आपका जाएगा तो ये संख्या हो जाएगी पैंतालीस। तो सही उत्तर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि यदि बहुपद x cube plus four x square minus three x minus अट्ठारह का एक गुणनखंड, दोस्तों ये x minus दो है तो इसके अन्य गुणनखंड कितने होंगे। तो आपको इस प्रश्न को हल करने के लिए देखिए बहुपद का जो समीकरण है उसको लेना पड़ेगा, x cube plus four x square minus three x minus अट्ठारह। जब आप इसको सॉल्व करेंगे दोस्तों तो इसके तीन जो गुणनखंड आएंगे, x plus तीन, एक्स प्लस तीन और x minus दो। जब x plus तीन, एक्स प्लस तीन और x minus दो, देखिए x plus तीन, एक्स प्लस तीन और x minus दो को जब आप गुणा करेंगे तो x cube plus four x square minus three x minus eighteen सही उत्तर आपका आ जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण है। एक समानांतर चतुर्भुज की लंबाई जो है सत्रह सेंटीमीटर है और उसकी चौड़ाई ग्यारह सेंटीमीटर है। उसके एक विकर्ण की माप छब्बीस सेंटीमीटर है, तो दूसरे विकर्ण की लंबाई कितने होगी। तो समानांतर चतुर्भुज में आमने सामने की भुजाएं बराबर और समानांतर होती हैं। इसका फार्मूला है कि पहला विकर्ण का स्क्वायर प्लस दूसरा विकर्ण का स्क्वायर बराबर दो लंबाई स्क्वायर प्लस चौड़ाई स्क्वायर। तो पहला विकर्ण, विकर्ण का स्क्वायर देखिए प्लस दूसरा विकर्ण का स्क्वायर, तो इसमें जब आप सही करेंगे तो पहला विकर्ण का स्क्वायर 26 का स्क्वायर प्लस देखिए 26 का स्क्वायर प्लस दूसरा विकर्ण आपको b मान लीजिए, b का स्क्वायर बराबर दो गुणे दो गुणे देखिए सत्रह का स्क्वायर, एक विकर्ण कह रहा है कि एक भुजा की लंबाई सत्रह है तो दो गुणे सत्रह का स्क्वायर प्लस ग्यारह का स्क्वायर। जब आप इसको हल करेंगे दोस्तों तो आ जाएगा कि देखिए दूसरा विकर्ण हो जाएगा आपका दो गुणे चार सौ दस माइनस छः सौ छिहत्तर, जो कि छब्बीस का स्क्वायर है। तो आठ सौ बीस में से छः सौ छिहत्तर, छः सौ छिहत्तर आप घटा देंगे तो ये हो जाएगा आपका one four four. One four four को जब आप इसका वर्गमूल निकालेंगे तो बारह सेंटीमीटर। तो ये जो फार्मूला है कि पहला विकर्ण का स्क्वायर प्लस दूसरे विकर्ण का स्क्वायर is equal to दो और कोष्ठ में लंबाई स्क्वायर प्लस चौड़ाई स्क्वायर, जब आप इस फार्मूले से लगाएंगे तो इसका एक विकर्ण जो दूसरा विकर्ण है उसकी लंबाई बारह सेंटीमीटर आ जाएगी। अगला प्रश्न है, दो संख्याओं का महत्तम समापवर्त और लघुत्तम समापवर्त बारह और एक सौ चौवालीस है। यदि एक संख्या छत्तीस है तो दूसरी संख्या क्या होगी? इसमें दोस्तों पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर लसप गुणे मसप होता है। तो देखिए पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या छत्तीस गुणे दूसरी संख्या आप बी मान लीजिए बराबर बारह गुणे एक सौ चौवालीस। जब आप हल करेंगे तो बी बराबर हो जाएगा बारह गुणे एक सौ चौवालीस बटे छत्तीस। यहाँ पे देखिए तो बारह तिया छत्तीस हो जाएगा और तीन में जब एक सौ चौवालीस से भाग देंगे तो ये हो जाएगा तीन से एक सौ चौवालीस में भाग देंगे तो अड़तालीस। तो सही उत्तर आपका ऑप्शन बी आ जाएगा अड़तालीस। तो सूत्र याद रखिएगा आप, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर ल स प गुणे म स प, इससे आप आसानी से निकाल सकते हैं। यहाँ पर देखिए देखिए दोस्तों नीचे दी गई आकृति में कुल कितने त्रिभुज हैं। तो एक फलक वाले त्रिभुजों की संख्या सबसे पहले आप ज्ञात कर लीजिए। यहाँ पे देखिए एक हो गया, यहाँ पे दो हो गया, यहाँ पे तीन हो गया, इसको चार मान लीजिए, इसको पाँच मान लीजिए छोटे छोटे को पहले। उसके बाद यहाँ पे देखिए छोटे वाले को छः मान लीजिए, फिर आपका ये तो पहले छः हो जाएगा जब एक फलक वालों का गिनेंगे आप। अब दो दो फलक वालों का जब गिनेंगे तो दो फलक वाले त्रिभुज जो हो जाएंगे ये भी छः हो जाएंगे। जैसे दो फलक वाले त्रिभुज कौन है, ये देखिए ये हो जाएगा एक, फिर ये हो जाएगा दो, फिर ये हो जाएगा तीन, ऐसे करके जब आप गिनेंगे ये देखिए ये हो जाएगा चार, और उसके बाद ये हो जाएगा पाँच। तो दो दो फलक वाले त्रिभुज की संख्या जब आप गिनेंगे तो एक फलक वाले का छः हो जाएगा, एक फलक वाले का छः हो जाएगा और तीन फलक वाले त्रिभुजों की संख्या आपकी तीन हो जाएगी। तो ये आपका उत्तर हो जाएगा पंद्रह। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, युक्ति है कि सभी भारतीय धार्मिक हैं और सभी पेंटर धार्मिक हैं, सभी पेंटर भारतीय हैं, इसमें निहित तर्क दोष क्या है? तो जब कह रहा है कि सभी पेंटर भारतीय हैं तो और कह रहा है कि सभी भारतीय धार्मिक हैं, सभी पेंटर धार्मिक हैं, सभी भारतीय और सभी पेंटर धार्मिक हो जाएंगे। उसके बाद कह रहे हैं कि सभी पेंटर भारतीय हैं, तो इसमें निहित तर्क दोष जो होगा वो होगा अव्याप्त मध्यम पद। तो सही उत्तर है ऑप्शन सी, अव्याप्त मध्यम पद इस निहित तर्क दोष में शामिल है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, यदि किसी निश्चित कोड में डेट को डब्ल्यू जेड जी वी लिखा जाता है तो निम्नलिखित में से किस कोड को सी ओ एम ई लिखा जाएगा? तो यहाँ पर देखिए डी को डब्ल्यू लिख रहे हैं, ए को जेड लिख रहे हैं, टी का जी लिख रहे हैं और ई का वी. तो जैसे डी का डब्ल्यू है तो A B C D, D चौथे स्थान पे आता है, तो जेड से आप जब गणना करेंगे, जेड से उल्टा आएंगे, जेड वाई एक्स डब्ल्यू आ जाएगा। तो उसी तरह से कम का पूछ रहा है तो कम का हो जाएगा X L N V, X L N V जो हो जाएगा ये आपका, देखिए option B, option A X L N V आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, 11 से 50 के बीच कितनी संख्याएं ऐसी हैं जो 7 से विभाज्य हैं लेकिन 3 से विभाज्य नहीं हैं? तो 11 से 50 के बीच ऐसी संख्याएं जो 7 से विभाज्य हैं, तो या आप गणना कर लीजिए, 7 से विभाज्य हो जाएंगी 14, 7 से जब आप 7 का पहाड़ा पढ़ेंगे, सात दूनी चौदह, सात त्रिक इक्कीस, उसी हिसाब से देखिए, देखिए जब 7 का पहाड़ा आप पढ़ेंगे, सात, सात दूनी चौदह, सात त्रिक इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सात पचे पैंतीस, सात छः बयालीस, सात सते उनचास, तो ये संख्याएं कितनी हो गई? 6 संख्याएं ऐसी हैं जो 7 से विभाज्य हैं। अब इसमें से 3 से विभाज्य कौन-कौन नहीं है? 14 नहीं 3 से कटेगा, 28 नहीं कटेगा, 35 नहीं कटेगा और 49 नहीं कटेगा। तो सही कितनी संख्याएं हो गई? 4 संख्याएं। 4 संख्याएं ऐसी हो जाएंगी जो 7 से विभाज्य हैं लेकिन 3 से नहीं विभाज्य हैं। तो बहुत आसान था, सात ग्यारह से पचास के बीच अब जब करेंगे तो 14 हो जाएगा, सात त्रिक इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सात पचे पैंतीस, ऐसे करके जब 49 तक आ जाएगा, 11 से 50 के बीच आपकी 6 संख्याएं हो जाएंगी। अगला प्रश्न देखिए, यूपी स्पेशल से संबंधित है। उत्तर प्रदेश में सूरमा उद्योग के लिए कौन सी जगह प्रसिद्ध है? तो सही उत्तर है उत्तर प्रदेश में सूरमा उद्योग के लिए बरेली प्रसिद्ध है। बरेली में बांस का अधिक उत्पादन होने के कारण इसे बांस बरेली भी कहा जाता है। और मुरादाबाद दोस्तों पीतल के बर्तनों के लिए प्रसिद्ध है, आप जानते हैं, इसको पीतल नगरी कहा जाता है। बनारस बनारसी साड़ियों के लिए प्रसिद्ध है। और प्रयागराज, प्रयागराज दोस्तों इलाहाबादी अमरूद के लिए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? आपको बताना है कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है। देखिए दोस्तों यहाँ पर देखिए ये जो प्रश्न है आपका कि नोएडा सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क, ये, ये सही सुमेलित है। सीतापुर में प्लाईवुड प्लाईवुड उद्योग सही है। गोरखपुर में खेल कूद के सामान और उद्योग, तो ये सही सुमेलित नहीं है, क्योंकि गोरखपुर जो दोस्तों ये टेराकोटा के लिए प्रसिद्ध है। जो है गोरखपुर मान के चलिए जो मिट्टी के पकाए हुए बर्तन जिनको टेराकोटा कहा जाता है उसके लिए प्रसिद्ध है। वाराणसी रेशम उद्योग के लिए। तो इसमें से ऑप्शन सी आपका सही सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? तो सही उत्तर है दोस्तों राष्ट्रीय बालिका दिवस 24 जनवरी को मनाया जाता है प्रतिवर्ष और 24 जनवरी 2021 को देश भर में प्रतिवर्ष, देश भर में राष्ट्रीय बालिका दिवस के रूप में मनाया गया है और ये वर्ष पहली बार 2008 में मनाया गया था, यानी राष्ट्रीय बालिका दिवस पहली बार 2008 में मनाया गया था और तब से प्रतिवर्ष ये 24 जनवरी को मनाया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, 21 जनवरी 2021 को केंद्र सरकार द्वारा कौन आसियान में भारत के अगले राजदूत नियुक्त होंगे? तो सही उत्तर है जयंत एन खोबरागड़े। जयंत एन खोबरागड़े दोस्तों ये भारतीय विदेश सेवा के अधिकारी रहे हैं और इन्हें आसियान का भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है। दोस्तों ये है मार्गदर्शन फ़ॉर सिविल सर्विसेज। आपकी सफलता में सहभागी चैनल से जुड़े रहें और अधिक से अधिक जो है उपयोगी जो मटेरियल है उसको प्राप्त करते रहें और आपको कोई शंका हो तो उसके लिए हमें कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं। दोस्तों भारत में नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर एनआईसी और केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा संयुक्त रूप से कोलैब कैड सॉफ्टवेयर कब लॉन्च किया गया है? तो कोलैब सीएडी सॉफ्टवेयर का शुभारंभ 14 जनवरी 2021 को किया गया है और ये सॉफ्टवेयर एनआईसी और सीबीएसई द्वारा संयुक्त रूप से शुरू किया गया है। छात्रों और इंजीनियरिंग ग्राफिक्स पाठ्यक्रम के संकाय के लिए संपूर्ण इंजीनियरिंग समाधान इससे प्रस्तुत किया जाएगा। अगला प्रश्न है करंट अफेयर से ही है, मोदी इंडिया कॉलिंग 2021 ये एक बुक है, इसके लेखक कौन है आपको बताना है। तो सही उत्तर है दोस्तों मोदी इंडिया कॉलिंग 2021, इसके लेखक चांदमल कुमावत हैं और ये पुस्तक 16वें प्रवासी दिवस के अवसर पर प्रकाशित की गई है। इस पुस्तक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की 107 विदेश यात्राओं का विस्तार से उल्लेख किया गया है। अगला प्रश्न और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है दोस्तों, देखते हैं कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड द्वारा हाक विमान से किस हथियार का परीक्षण किया गया है। तो सही उत्तर है smart anti airfield weapon. Hindustan Aeronautics Limited यानी एचएएल द्वारा हाक विमान से स्मार्ट एंटी एयरफील्ड विमान वेपन का परीक्षण किया गया है। इसको रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन द्वारा विकसित किया गया था। एस ए ए डब्ल्यू भारतीय हाक विमान में प्रयुक्त पहला स्मार्ट हथियार है और ये 100 किलोमीटर की सीमा तक के ज़मीनी लक्ष्यों को नष्ट करने में सक्षम है। तो सही उत्तर है option A Hindustan Aeronautics Limited द्वारा हाक विमान से स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन का परीक्षण किया गया। तो दोस्तों ये थे गवर्नमेंट इंटर कॉलेज प्रवक्ता परीक्षा के लिए जो सामान्य अध्ययन खंड है उसके 40 प्रश्नों का जो सेट था, Practice Set, उसको हमने सॉल्व किया। ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। यूपीपीसीएस द्वारा और अन्य आयोगों द्वारा आयोजित जो परीक्षाएं होती हैं उनके सामान्य अध्ययन के लिए भी ये बहुत ही उपयोगी तथा महत्वपूर्ण है। आप इसको तैयार कर लीजिएगा। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।